मोहिनी की तीम बेजी थे, पती खुब अच्छा कमाता और बड़े घर की एश, सब था मोहिनी के जीवन में, लेकिन एक चीज जो नहीं थी, वो थी सुकूंग। मेरी बहन और मेरा भाई दो नोगरी, लेकिन मैं मेरे पास तो नोट की बरसा आता है। तभी मोहिनी की बहन वीना, उसके दर्वाजे आ जाती है। अरे मोहिनी कैसी है, मेरे घर में ना सिलंडर खत्म हो गया है, तेरे पास तो इतने पैसे हैं, भरवा देना मेरा सिलंडर, पैसे जैसे ही आ जाएंगे मैं दे दूंगी। तभी मोहिनी का पती राकेश आ जाता है। क्या है विना, ये अपने घर की परिशानी हम लोगों के घर ना गाया करो। तुम्हारी बैन को तुम लोगों उपर तरस आ जाता है, और वो पैसे देने लग जाती है, मुझे ये बिलकुल पसन नहीं है। जीजा जी, नहीं, मैं तो वो बस, अच्छा, मैं चलती हूँ। बीना वहाँ से चली जाती है, उसके जाने के बार। अच्छा कीया जोँ आपने सुना दिया। अरे नजाने क्या सोचकर मेरे घर आ जाती है कि जसे यहां तो भंडारा भरा है अरे कितना तो दे दिया अच्छा जी जरा हजार तो देना वो बिनने दिदी है ना उनकी घर जा रही हो उनका पोता हुआ है तो मुझ दिखाए दे दूगी अहां उन लोगों के आगे तो शौफ किया करो वो खुद को बड़ा अमीर शो करते हैं ना देखा दे कि तूभी किसी से कम नहीं आई अच्छी इसे के लिए तो जा रही हो मुहिनी तयार होकर अपनी बुआ की बेची के घर जाती है जहां उसके पोते का कारेक्रम चल रहा होता है वहां वीना भी आई होती है अरे वीना क्या जरूर थी यहाने की तेरे घर पर गैस नहीं है तो वो भरा लेती क्या करूं मुहिनी बुआ को बुरा लग जाता नहीं जाती तो वैसे मेरे पास एक जोड़ा बच्चे का कपड़ा रखा था वही अपनी चांदी के पायल के साथ देने जा रही हो घर पर गैस थी नहीं सोचा परिवार यहीं खाना खालेगा बाकि सुबह का सुबह देखा मूहिनी को बहन पर दया आजाती है वो पर्स से एक हजार रुपे निकाल कर दे दिती है ले विना लेकिन पैसे वापस कर देना तेरे जीजाजी हिसाब लेते हैं मौहिनी भी क्या करती गरिबी में बहन का सहरा ही उसके जीवन जीने का आधार था फिर एक रोज सुनिये भा बच्चों को साथ ना ले जाओ लेकिन ये जो तुम अपने गरीब परिवार से इंबलने चली जाती हो ना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता बता नहीं मैं भी कैसे मैनेज करती हूं लेकिन क्या करूं मोहिनी भाई-भाबी के घर आती है मोहिनी कैसे आना हुआ तू यहां हम लोगों के घर रह लेगी यहां पिर किसी हाटल में रहेगी क्या हो गया है मा मोहिनी को क्यों ऐसे बोल रहे हैं आप अरे तू नहीं जानती अपनी नानत को पैसे वाली है ना तो एड कुछ ज़्यादा ही है मोहिनी को मा की बात का बुरा नहीं लगता है क्योंकि उसे पता ही नहीं चलता कि मा उसे जली गटी सुना रही है वो भाबी की बच्ची के साथ लेंदेन करती है और वहां से चली जाती है उसके जाने के बात मा क्यों आप मोहिनी को इतनी सारी बाते सुनाती हो भाई का बेटा बोल पड़ता है मा क्योंकि दादी जानती है कि बुआ के अंदर घमंड है सही बोल रहा है मोहन बहु भले तुझे ना दिखता हो लेकिन मुझे और मोहन को दिखता है कि वो कितनी घमंडी है मोहन मा के आती है जहां गरीबी की कारण चीज़ी कम होती है मोहन के बच्चे को काम पर लगा दू ना किसी दुकान या किसी ओождल में बर्तन बर्तन धूरिया करेगा कम से कम चार पैसे और आएंगे गर में देख मोहन माना तेरे पास पैसा है लेकिन तेरे भाई के दिन इतने भी बुरे नहीं चल रहे कि वो अपने बच्ची की पढ़ाई रुखवा कर उससे बरतन धुरवाए मोहन मा की और देखता है जैसे आँखों से बूल रहा हो दीख लिया बुआ का हाल हाँ मोहीनी बात तो सही है लेकिन अभी मोहन को पढ़ना है आके तुम भी तो अपने दोनों बेटों को पढ़ा रही हो ना मेरे बेटों से कैसे कंप्यार कर सकती है आँ अरे वो तो कलेक्टर बनेंगे हाँ कलकु वो मोहन को नौकरी में रख लेंगे क्यों मोहिनी कुछ दिन और रहकर चली जाती है धीरे धीरे दिन बेटता है मोहन बड़ा होता है और कड़ी मैनत से सफल भी हो जाता है मोहिनी मा के जाने के बाद तो तुमने भाई-भावी के घर जाना छोड़ी दिया क्यों? वो क्या है ना उन लोगों का घर छोटा है मेरे बच्चे जाना ही नहीं चाते पर तुझे क्यों अचानक माईके की बात याद आ गई? यार मेरा तो माईका है भाई-भावी है मेरा तो आना जाना लगा ही रहता है हाँ क्योंकि तुझे आदत है ना ऐसे छोटे से घर में और कम पैसे में रहने की बहसे क्या खबर है आज कल माईके की अपने अब वो घर छोटा और कम पैसे का नहीं रहा क्योंकि मोहन तो बहुत बड़ा आत्मे बन गया है फिर क्या मोहनी भावी को फोन करती है मोहन किसी बड़ी कंप्टी का मैनेजर हो गया है क्या भाबी क्या ये सच है हाँ मोहनी दिपी अब तो हम लोगों के गरीबी के दिन कट गए आपके भाई ने कोई अच्छे कर्म किये होंगे जो हम लोगों का बेटा इतना अच्छा कमा रहा है देख लो भाबी पहले भी आपने कई गलतियां की थी आप थोड़ा संभल कर चलना भाबी को मोहनी के बाद समझ में नहीं आती कि वो क्या कहना जाती है फिर एक दिन भी ना मोहनी से कहती है मोहनी हमारा भतीजा मोहन अच्छा कमा रहा है क्यों न मैं अपने बेटे की नौकरी के लिए उससे बात करूँ अरे बुवा का बेटा है ये सोचकर मदद तो करेगा न हाँ हाँ क्यों नहीं करेगा उसके बुरे दिन में तो हम भी खड़े थे मोहन को वीना फोन करती है और अपने बेटे की मदद करने की बात करती है हाँ हाँ बुवा क्यों नहीं आप सिदार्थ को भेजते हैं मैं अपने ही कमपटी में उसके नौकरी करवा देता हूँ दिन बीचते हैं अब वीना के हालाद भी अच्छे हो जाते हैं क्या बात है वीना तुने भी का लेली वो भी इतनी अच्छी हाँ मोहिनी अपने भती जी के कारण तो हम लोगों की दिन अच्छी हो गए उसने सिदार्थ की नाकरी लगवा दी है वो भी शानदार चीक है लेकिन पैसे खयाल से खर्च करना वो क्या ना पैसे आने आसान है लेकिन संभालने मुश्किल मोहिनी घर पर अपने पती से बात करती है देखो नो सब के पास पैसे है एक वक्त था जब मैं ही अमीर हुआ करती थी लगता है कि ज़्यादा दिन नहीं रह पाऊगी मेरी नाकरी को कुछ साल ही पच्छे है और तुमारे दोनों लड़के निकम है उन लोगों को बोलो ना कि नोकरी करे तब ही वहाँ मोहिनी के बीजी भी आ जाते है अरे हमें क्या मोहन समझा है जो दिन रात गदे की तरह काम करते रहे खैर दिन फिरते हैं और मोहिनी के पती की नोकरी भी खत्म हो जाती है मोहिनी क्या करे थोड़े से पैसे में गुजारा नहीं हो रहा तो क्या करे मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा मोहन को बोलो ना कि वो इन दोनों के लिए नोकरी देखे मोहिनी क्या कहते उसे अपने वो दिन याद आ जाते हैं जब उसने भावी से मोहन को नौकर बंदी की सला दी थी क्या हो गया क्या सोच रही हो मोहिनी यही कि वक्त कभी भी किसी का भी पलट सकता है उपर वाले से डर कर रहना चाहिए